ये कहानी एक सुहाने से जंगल की है, जहाँ एक चिड़िया रहती थी। वे चिड़िया बहुत ही ज़्यादा प्यारी थी, परंतु उस चिड़िया का यही मानना था कि इस पूरे संसार में ऐसा कोई भी नहीं है जो कि दूसरों की मदद करता हो और सभी के सभी सिर्फ अपने मतलब के लिए जी रहे हैं। इसी वजह से वो चिड़िया उस पूरे जंगल में किसी भी पक्षी से बात नहीं करती थी। ना तो वे किसी से बात करती और ना ही किसी को दोस्त बनाती। बस यही वजह थी जिसके कारण वे चिड़िया अब बिल्कुल अकेली हो गई थी। वे चिड़िया अपने सारे काम खुद ही करती थी। उसे जो भी खाना होता वे खुद जाकर वे फल या फिर कोई भोजन ढूंढ कर लाती और उसे खाती।
अरे क्या दौर आ गया है, इस दौर में तो जीना भी मुश्किल है। हर पक्षी सिर्फ अपने फायदे के बारे में ही सोच रहा है, उसे दूसरे का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। ये दुनिया मतलबी पक्षियों से भरी पड़ी है, बल्कि मुझे तो ये लगता है कि इस दुनिया में सिर्फ मतलबी पक्षी ही हैं और कोई भी ऐसा नहीं है जो किसी दूसरे की मदद के लिए अपना वक्त जाया करे। न जाने वे दौर कहाँ गया जब तमाम पक्षी एक दूसरे की मदद किया करते थे और आपस में हंसी खुशी रहते थे। कहते हैं हमेशा आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, परंतु ऐसे मिलजुल के रहने का क्या फायदा जब आपके सामने वाला सिर्फ आपसे अपने मतलब की बात ही करे।
चिड़िया हर किसी को सिर्फ मतलबी ही समझती थी और इसकी भी एक ख़ास वजह थी, क्योंकि उसके साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो चुका था। दरअसल कुछ समय पहले उस चिड़िया के माता-पिता अपने ही घर में आग लगने के कारण घर में फंस चुके थे और वे चिड़िया अपनी मदद के लिए हर पक्षी को पुकारती, परंतु उसकी आवाज़ वहाँ कोई नहीं सुनता।
अरे हमें बचाओ मीनू, जल्दी से जंगल में जाओ और जाकर किसी पक्षी को बुला के लाओ ताकि वे हमारी मदद कर सके, वरना तो हम ऐसे ही आग में जल जाएंगे। तुम जल्दी से जाओ।
हाँ मीनू बेटा, जल्दी से जाओ, ये आग बहुत तेजी से बढ़ रही है। इससे पहले कि ये आग हम दोनों को जलाकर राख कर दे, तुम जंगल में जाकर किसी पक्षी को बुलाकर ले आओ। अरे सुनो, कोई है, कोई है, मेरे माता पिता आग में जल रहे हैं, कोई तो उन्हें बचाओ, कोई तो मेरी आवाज की सुनो, कोई है यहाँ पर, कोई पक्षी है, मेरे माता पिता आग में जल जाएंगे, कोई इन्हें बचा लो।
वे चिड़िया ऐसे ही चिल्लाती रहती है, परंतु उसकी आवाज़ किसी भी पक्षी तक नहीं पहुंचती। यहाँ तक कि उसके माता-पिता आग में जलकर मर जाते हैं, परंतु वहाँ पर कोई भी पक्षी पहुँच नहीं पाता और उस चिड़िया की मदद नहीं कर पाता। अपने माता-पिता की इस तरह की मृत्यु से उस चिड़िया को बहुत ज़्यादा गहरा सदमा लगा था और उसके दिल में अब ये बात बैठ चुकी थी कि इस दुनिया में सब के सब मतलबी होते हैं और कोई भी किसी की मदद के लिए नहीं आता। बस यही वजह थी कि वे चिड़िया अब किसी भी पक्षी को अपना दोस्त या फिर साथी नहीं बनाती थी। फिर ऐसे ही एक दिन एक भोला सा कबूतर उस चिड़िया के घर पर आता है और उससे कहता है,
क्या बात है चिड़िया, तुम तो बिल्कुल भी घर से बाहर नहीं निकलती हो, जरा घर से बाहर निकला करो, जंगल में घूमा करो।
जंगल बहुत ज़्यादा सुंदर है और यहाँ के पक्षी बहुत ज़्यादा अच्छे दिल के हैं। असल मैं तुमसे ये कहने आया था कि हम जंगल के तमाम पक्षी मिलकर एक झील की तरफ़ घूमने जा रहे हैं, तो क्या तुम भी हमारे साथ चलोगी?
वे चिड़िया उस कबूतर की बात सुनकर उससे कहती है,
अरे बस करो बस करो कबूतर, तुम भोले मत बनो। तुम कहते हो कि इस जंगल के पक्षी बहुत ज़्यादा साफ़ दिल के हैं। मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ कि इस जंगल में हर पक्षी सिर्फ़ और सिर्फ़ मतलब ही है और अपने मतलब के लिए ही वे दूसरों को इस्तेमाल करते हैं। इसलिए मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो, मैं तुम्हारे साथ कहीं भी नहीं जाने वाली।
अरे चिड़िया, मैंने ऐसा भी क्या कह दिया जो तुम इतनी ज़्यादा गुस्से में आ गई हो? जरा मुझे बताओ तो मेरी गलती क्या है और मैंने क्या किया है?
अरे तुम्हारी कोई गलती नहीं है, बल्कि तुम सब पक्षियों की बिल्कुल भी गलती नहीं है। सारी गलती तो मेरी है। मुझे तुम लोगों से बिल्कुल भी बात नहीं करनी। जाओ, निकल जाओ मेरे घर से।
चिड़िया उस कबूतर को काफ़ी ज़्यादा बुरा भला कहती है। तो वे कबूतर ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। दिन उस चिड़िया का मन होता है कि वे कुछ आम खाए, तो इसीलिए वे एक आम के पेड़ के पास जाती है और आम तोड़ने की कोशिश करने लगती है, परंतु आम तो काफ़ी ऊंचाई पर लगा होता है, इसी कारण वह आम तोड़ नहीं पा रही होती।
अरे बाप रे बाप, ये आम तो काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पे लगे हुए हैं। मुझे लगता है मैं इन आमों को तोड़ नहीं पाऊँगी। और आज जब मैं अपना मन बना कर आई हूँ कि मुझे आम खाना है और मैं आम नहीं खा पाऊँगी। परंतु मुझे लगता है कि मुझे हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और एक आखिरी बार कोशिश ज़रूर करनी चाहिए।
ऐसा सोचकर वे चिड़िया आम तोड़ने की कोशिश करने लगती है और वे एक ज़ोरदार छलांग मारती है और आम तोड़ने की कोशिश करती है, परंतु ये क्या, वे तो धड़ाम से ज़मीन पर गिर जाती है। ज़मीन पर इतने ज़्यादा ज़ोर से गिरने के कारण चिड़िया के पाँव में मोच आ जाती है और वे तो अब चल भी नहीं पा रही होती।
अरे दैया अरे दैया, ये मैंने क्या कर लिया? मुझे तो बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। इस आम खाने की वजह से मुझे इतनी ज़्यादा चोट लग गई। अब मैं क्या करूँगी? मेरी मदद कौन करेगा?
अभी चिड़िया ये सोच ही रही होती है कि वे कबूतर दोबारा से उस चिड़िया के पास आकर बैठ जाता है। दरअसल वे कबूतर एक वैद था।
अरे चिड़िया, ये तुमने क्या कर लिया? तुमने तो अपनी टांग पे चोट लगा ली, अब तो तुम चल भी नहीं पाओगी। रुको, मैं तुम्हारी कुछ मदद करता हूँ।
अरे अरे, तुम मेरी मदद क्यों करोगे? मुझे लगता है इसके पीछे तुम्हारा कोई मफाद है, तभी तुम मेरी मदद करना चाहते हो।
अरे चिड़िया, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि यहाँ पर सभी मतलबी हैं? मैं एक बात तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इस जंगल में कोई भी पक्षी ऐसा नहीं है कि जो मतलब के लिए दूसरे की मदद करे, बल्कि सभी बहुत ज़्यादा अच्छे दिल के हैं।
ऐसा कहने के बाद वे कबूतर उस चिड़िया की पट्टी कर देता है और अब वह चिड़िया काफ़ी आराम महसूस करती है, उसे अब दर्द भी नहीं हो रहा होता।
अरे चिड़िया, तुम्हें आम खाने का मन था ना, तभी तुम इस आम के पेड़ के पास आकर आम खाने की कोशिश कर रही थी। रुको, मैं तुम्हें कुछ आम तोड़ के देता हूँ।
वे कबूतर बिना किसी मतलब के उस चिड़िया की इतनी मदद कर रहा था। चिड़िया ये सब कुछ देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान थी। फिर कुछ ही समय में वे कबूतर उस चिड़िया को कुछ मीठे मीठे आम तोड़कर दे देता है, जिन आमों को देखने के बाद वे चिड़िया काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है।
अरे वाह कबूतर, तुमने मेरे लिए आम तोड़ कर दिए। मैं तो समझती थी इस जंगल में कोई भी पक्षी ऐसा नहीं है जो किसी दूसरे पक्षी की मदद करे बिना किसी मतलब के, परंतु तुमने आज मुझे गलत साबित कर ही दिया। तुम वाहिद ऐसे पक्षी हो जो दूसरे पक्षियों की मदद करते हो।
अरे चिड़िया, सिर्फ़ मैं ही ऐसा नहीं हूँ, बल्कि इस जंगल के सारे पक्षी ही ऐसे हैं। देखना, तुम समय के साथ साथ सब कुछ समझ जाओगी।
चिड़िया की टांग पर चोट लगी है, ये बात सुनकर जंगल के काफ़ी पक्षी अब चिड़िया के घर पर आने लगे थे। कोई उसके लिए फल लेकर आता तो कोई उसके लिए ताज़ा ताज़ा सब्जियां लेकर आता, और यहाँ तक कि कोई कोई तो उस चिड़िया के लिए गंदम के काफ़ी सारे दाने लेकर आता, ताकि उसे बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े और अपने लिए दाना ढूंढना ना पड़े और घर में बैठकर वह सुकून से वे दाने खा सके। जो जो पक्षी चिड़िया के घर पर आता, चिड़िया भी उनसे अच्छे से बात करती और उनके घर पर आने के लिए चिड़िया उनका धन्यवाद भी करती। आखिरकार उस चिड़िया को भी ये बात समझ में आ गई कि इस दुनिया में अभी सब लोग मतलबी नहीं हैं, कुछ कुछ ऐसे भी हैं जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं और बिना मतलब के वे सभी की मदद करते हैं। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि हमारी एक छोटी सी गलतफहमी हमारी ज़िंदगी भर की मायूसी बन जाती है।